जुनाव का समय नजदीक आते ही राजनेती पारा भी गर्वाने लगा है बीजेपी ने भी नर्वाना के हुड़ा ग्राउंड में जद समर्थन रैली आयोजिती जिसमें स्टार प्रचारक की रूप में सीम मनोहरलाल पहुंचे उनका फूल मालाओं से स्वागत किया गया वै तलवार भेट की गई इस अवसर पर मंत्री कृष्ण बेदी वैस सिर्सा लोगसभा प्रत्याशी सुनेता दुगल भी मौजूद रही हर्याना में मैं सभी लोगसभा में दो दो बार तीसरी जार भी बार जारा हूं और मुझे ही लगता है कि हर्याना की जनता ने जो प्या परिवा कह सकता हूं एक जो आवान ने किया है ने जनता स्वी करेगी दस की दस सीटे पार्टी को देखर करके और ने दर मुख्या मंत्री ने कहा कि देश को दुनिया की महान शक्ति केवल मोधी भी बना सकता है देश में इस समय लोगसभा चुनाव का समय चल रहा है और द क्या है क्या करेंगे कोई पुल्मावां वे तो कोई आतंकवाद की बात करेगा लेकिन सभी सवालों का जवाब केवल एक ही है केवल मोधी तेखिए हर्यणा सरकार के मुद्धे तो खास करके जो ट्रास्पिरेंसी जो ब्रस्टाचार पर हमें चोट मारी है जो एक नौजव ट्रेक करते हैं ताकि कोई भी कभी इसको न रह जाए फिर भी काम ऐसे बहुत हैं जिन कामों को हमारे बढ़ते हुए सारे दवाओं के चान से शहरों पर दवाओं बढ़ रहा है इंफरस्ट्रक्चर वहां उसकी आउशकता है गाउं में भी जो इस पकार का विकास पहले न मोधी का अर्थ है मैन आफ डिवेल्पमेंट इंडिया इस देश को दुनिया का महान शक्ति अगर कोई बना सकता है तो केवल मोधी ही बना सकता है सीम ने दावा किया कि हर्याना की दस की दस सीटे जीतेंगे आप सुनीता दुगल को विज्याई बनाएं कमल के फूल पर मोहर लगा है एक बेर फिर मोधी सरकार बनाए इनेलों के गढ़ में गर्जे सीम मनोहरलाल उन्होंने कहा कि नर्वाना हलका सिरसा लोकसभा का हिस्सा है यह इनेलों का गढ़ रहा है जो नर्वाना की जनता का दिल जीतता है सिरसा लोकसभा का ताज उसके सिर सचता है सीम ने रैली का जोश रैली कर जोश भरने का काम तो किया लेकिन इसका पता 23 मई को लगेगा कंचन टीवी के लिए उगुलशन चावला की रिपोर्ट कि यह झाल ने जीतता है